Welcome to BuildTech, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 30 feet by 50 feet house plan के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें हम इसका ग्राउंड फ्लोर प्लान देखेंगे, फर्स्ट फ्लोर प्लान देखेंगे और सेकंड फ्लोर प्लान देखेंगे और लास्ट में जो है हम इसके शेड्यूल ऑफ ओपनिंग को देखेंगे, यानी डोर, विंडो और वेंटिलेटर का क्या साइज़ है जो ड्राइंग में यूज़ किया गया है उसके बारे में भी हम समझेंगे। दोस्तों, इसी वीडियो में हम इसका 3D plan भी देखेंगे और 3D elevation देखेंगे। वीडियो को आप कंप्लीट देखें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं ग्राउंड फ्लोर प्लान से। यहाँ पे देखिए ये वॉल जो है ये पाँच फीट की है, यहाँ पे हम देख ले रहे हैं। यहाँ पे देखिए पाँच फीट है, फिर उसके बाद यहाँ से बाउंड्री वॉल आ जाएगी। यहाँ पे पाँच फीट का सेटबैक यहाँ तक है पूरा टोटल। और इधर जो है नौ फीट का जो है गेट लगा हुआ है, एंट्रेंस गेट। यहाँ से स्लाइडिंग गेट भी आप लगा सकते हैं, ओपनेबल गेट लगा सकते हैं। और इधर जो है फ्रंट में रोड आ जाएगा। अब यहाँ से जब हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमारे हमें जो है स्टेयर के नीचे कार पार्किंग मिल जाती है। और स्टेयर पे हम यहाँ से अप लिखा हुआ है, इस साइड से हम ऊपर की तरफ चढ़ेंगे। ऐसे जो है यहाँ पे जो है दो स्टेप मिलेंगे, फिर चार स्टेप यहाँ पे, फिर उसके बाद यहाँ पर स्टेप बने हुए हैं। ये स्टेप बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये हमने इसलिए बनाया है ताकि इसके नीचे जो है कार के लिए इनफ स्पेस मिल जाए और कार का बोनट यहाँ पर स्टेयर के नीचे आ जाए। इस वजह से हमने जो है इसको ऐसा बनाया हुआ है। और स्टेयर की विड्थ जो है तीन, तीन फीट छः इंच है और इसमें जो राइज़र है वो सात इंच का है, ट्रेड जो है दस इंच का है। फिर हम यहाँ से M D, M D main door से होते हुए हम अंदर घर में जाते हैं तो यहाँ पर हमें ड्राइंग रूम मिलता है। ड्राइंग रूम का साइज़ तेरह फीट साढ़े सात इंच बाई तेरह फीट साढ़े सात इंच है। यहाँ पे डब्ल्यू वन विंडो लगाई गई है। इधर जो है टॉयलेट में डी टू डोर यूज़ किया गया है। इसका साइज़ जो है टॉयलेट का पाँच फीट डेढ़ इंच बाई पाँच फीट मिलता है। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर डी वन डोर है और इधर जो है डी डोर यूज़ किया गया है। इधर से भी आप घर के अंदर जा सकते हैं, इस साइड से ड्राइंग रूम से भी घर के अंदर जा सकते हैं। यहाँ पे हमें लॉबी कम डाइनिंग एरिया मिल जाता है। सत्रह फीट छः इंच बाई बारह फीट का हमें ये साइज़ मिलता है इसका, जो काफ़ी अच्छा साइज़ है। इस पर हम डाइनिंग टेबल और सोफ़ा वगैरह अपने हिसाब से लगा सकते हैं। फिर यहाँ पे हम किचन, यहाँ पे जो है डाइनिंग से अटैच जो है किचन मिल जाता है आपका लिविंग एरिया से। और इसका साइज़ जो है दस फीट साढ़े सात इंच बाई आठ फीट साढ़े सात इंच है। इसमें डी टू विंडो लगी है और इस साइड जो है डी फोर विंडो लगी हुई है। ये जो है ओ टी एस है। इस ओ टी एस को हम जो है मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे। इसको हम ग्राउंड फ्लोर पर हम जो है वॉशरूम की तरह यूज़ करेंगे। और इधर देखिए इस साइड भी वेंटिलेशन हो जाएगा, इसका इधर से भी वेंटिलेशन हो जाएगा, इधर से भी और इधर से भी, चारों साइड से इसमें जो है वेंटिलेशन हो जाएगा। और किचन में जो है स्टोर रूम भी दिया गया है, सात फीट डेढ़ इंच बाई तीन फीट में स्टोर रूम बनाया गया है। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें कॉमन लेट प्लस बाथ मिल जाता है, टॉयलेट प्लस बाथ। इसका साइज़ जो है छः फीट साढ़े सात इंच बाई चार फीट नौ इंच है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। और यहाँ पर जो है एक ओ टी एस मिल जाता है। इसकी डायमेंशन जो है दो फीट दस, दो फीट साढ़े दस इंच बाई और चार फीट नौ इंच है। इसमें जो है इधर डब्ल्यू फोर विंडो है, इधर भी डब्ल्यू फोर है, इधर वेंटिलेटर लगा हुआ है। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो हमें जो है बेडरूम मिलता है। तेरह फीट तीन इंच बाई बारह फीट का एक बेडरूम मिल जाता है। और इधर जो हमारा मास्टर बेडरूम आ जाएगा। इसकी डायमेंशन चौदह फीट साढ़े दस इंच बाई बारह फीट है। और इसमें जो है अटैच टॉयलेट प्लस बाथ दिया गया है। इसमें जो है इसका साइज़ टॉयलेट प्लस बाथ का साइज़ जो है आपका सात फीट डेढ़ इंच बाई चार फीट नौ इंच है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। इसमें इजीली जो है टॉयलेट और बाथ बन जाएगी और वॉश बेसिन भी आ जाएगा इधर पे।
दोस्तों आइए अब फिर हम आगे बढ़ते हैं, इसका जो है फर्स्ट फ्लोर प्लान देखते हैं। देखिए first floor plan, ground floor plan और सेकंड फ्लोर प्लान तीनों जो है सेम बना हुआ है, सिर्फ इसमें बालकनी का फ़र्क है। यहाँ पे देखिए जो बालकनी बनी हुई है यहाँ पे चार फीट ऐसे है और ये विंडो की विड्थ तक ही आ रही है। जो विंडो डब्लू लगी हुई है छः फीट छः बाई छः की विंडो है, यहाँ पे विंडो के फेस से इत, इतनी जो है बालकनी है ये फर्स्ट फ्लोर प्लान में। और बाकी सारा प्लान जो है आपका बिल्कुल एग्जैक्ट वैसे ही है जैसा कि ग्राउंड फ्लोर प्लान पे था। भाई ये सेकंड फ्लोर प्लान देते हैं, देखते हैं। सेकंड फ्लोर प्लान भी हमारा जो है वैसे ही है जैसा ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर प्लान है, एकदम एग्जैक्ट सेम बनाया गया है। बस यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो गया है स्टेयर में दोनों में। यहाँ पर भी देखिए फर्स्ट फ्लोर प्लान में भी यहाँ पे स्टेयर पे चेंज था। हमने जो है ग्राउंड फ्लोर प्लान में यहाँ से स्टेयर ली थी, फिर यहाँ भी स्टेप बने हुए थे। ये चीज़ हट करके सिर्फ यहाँ से स्टेप हमारा बन गया। वही चीज़ इसमें भी है, यहाँ से सिर्फ स्टेप बन गया है और उसके बाद बाकी सारी चीज़ें सेम है। चेंज क्या है, ये बालकनी में चेंज है। बालकनी जो है पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरे विड्थ में जो है चार फीट की बालकनी हो जाएगी। ये पाँच फीट है और इधर भी जो है पाँच फीट आपका आएगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए शेड्यूल ऑफ ओपनिंग अब देखते हैं, यानी डोर किस साइज़ के यूज़ किए गए हैं, विंडो किस साइज़ के यूज़ किया गया है, वेंटिलेटर किस साइज़ का यूज़ किया गया है, ये डिटेल में हम यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे देखिए एमडी जो मेन डोर है चार बाई आठ का है और सारे डोर जो है फ्लश डोर है। और यहाँ पर जो है डी है साढ़े तीन फीट बाई आठ फीट का है और डी वन जो है तीन फीट बाई आठ फीट का है, डी टू जो है ढाई फीट बाई आठ फीट का है जो कि टॉयलेट में यूज़ किया गया है। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे विंडो आ जाती है। विंडो का size W, W one, W two, W three ये सब है। अब देखिए विंडो का साइज डब्लू जो है छः बाई छः की विंडो है, डब्लू वन पाँच फीट बाई छः फीट की है, डब्लू टू चार फीट बाई चार फीट की है, डब्लू थ्री तीन फीट बाई छः फीट की है और डब्लू फोर ढाई फीट बाई छः फीट की विंडो है। सारी विंडो जो है ग्लेज्ड विंडो है, यानी एल्युमिनियम के फ्रेम में ग्लास की विंडो लगाई गई है। वेंटिलेटर जो है एक ही साइज़ का यहाँ पे यूज़ किया गया है जितने भी टॉयलेट हैं उसमें। यहाँ पर देखिए वेंटिलेटर का साइज़ आपको मिल जाता है तीन फीट बाई डेढ़ फीट। लूअर्स टाइप है, यानी लूअर्स टाइप जो छोटे छोटे लूअर्स इसमें लगे रहते हैं, यानी अंदर से आदमी बाहर की तरफ देख लेगा और बाहर वाले आदमी अंदर की तरफ नहीं देख पाएंगे। इस, इस टाइप का जो है वेंटिलेटर यहाँ पे लगाया गया है। दोस्तों यहाँ पर हमने जो है टू डी प्लान को अच्छे से समझ लिया। अब हम इसका जो है 3D प्लान देखते हैं। यहाँ पर अगर कोई चीज़ आपको समझने में ए, समझ नहीं आई या समझने में कोई डिफ़िकल्टी हो रही है तो आप कमेंट करके हमें जो है पूछ सकते हैं। हम जो है रिप्लाई करने की कोशिश जल्द से जल्द करेंगे आपके कमेंट का। दोस्तों आइए अब इसका जो है 3D देखते हैं, 3D elevation देखते हैं। यहाँ पे किस तरह से हमने जो है 3D elevation इसका बनाया हुआ है। देखिए यहाँ पे मैं तीन व्यू शेयर करने वाला हूँ आपसे। ये जो है पहला व्यू है। देखिए यहाँ पे हमारा जो है नौ फीट वाइड गेट हो गया हो गया, इसके स्टेयर के नीचे पार्किंग हो गई। अब देखिए ये जो है एक फीट की स्ट्रिप पूरा ऊपर से नीचे तक दी गई है स्टेयर में, और यहाँ पर जो है ढाई फीट की स्ट्रिप दी गई है। पूरा ये वॉल जो है पूरा आगे तक आएगी, पाँच फीट की जो सेटबैक हमने छोड़ा है वहाँ तक वॉल आएगी, उसी में ये गेट जो है बाहर की तरफ से फिट होगा और इधर फ्रंट साइड में रोड आ जाएगा।
देखिए यहाँ बाउंड्री वॉल में कुछ इस तरह से सिंपल design दिया गया है और ये वॉल जो है पूरा आगे तक आएगी। ये बालकनी चार फीट तक है, ये विंडो के फेस तक है और ये पूरी बालकनी आएगी दोनों में, इस तरह से आएगा। यहाँ पे देखिए शीशे की विंडो लगाई गई है। विंडो आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, बस बेसिक कॉन्सेप्ट हमारा यही होने वाला है design का। मॉडर्न आर्किटेक्चर पे बनाया गया है। यहाँ पे देखिए एक स्ट्रिप जा रही है, ये ये लाइट की स्ट्रिप है और इधर अंदर जा कर के ये बीम यहाँ पे लटकी हुई है। ये इस छत से जो है एक फीट की बीम लटक रही है। आप अगर चाहें तो इसको ऐसा प्लेन रख सकते हैं जैसे ऊपर वाले फ्लोर में लगाया गया है, लेकिन यहाँ पे फिर ये लाइट घूम करके ऐसे हो जाएगी। जैसे कि देखिए इस तरफ गई है, ये जो है टॉयलेट का वेंटिलेटर दिख रहा है। ये देखिए लूअर्स टाइप वेंटिलेटर है जो मैं आपको बता रहा था। यहाँ पे देखिए ग्लेज्ड विंडो लगी हुई है, इस तरह से आ जाएगा। ये जो है फ्लश डोर है हमारा बालकनी में आने के लिए, यहाँ टॉयलेट के साइड से जो है ये हमारा जो है बालकनी में आने के लिए था। अब देखिए अब दूसरा इसका एलिवेशन हम देख लेते हैं। दूसरी डायरेक्शन से देखिए एलिवेशन कुछ इस तरह से आएगा। इसका जो है फ्रंट में ही सिर्फ design आएगा और तीनों साइड से जो है अदर की प्रॉपर्टी है, इधर से और बैक साइड से और इस साइड से अदर की प्रॉपर्टी है। जो भी एलिवेशन का design है ये फ्रंट से ही आएगा। अब यहाँ पे देखिए ऊपर जो है एक स्टील का रेक्टेंगुलर पाइप लगा दिया हमने, माइल्ड स्टील का यानी लोहे का, उसको जो है कुछ इस तरह से हमने सपोर्ट किया हुआ है इसके पैरापिट वाल से। और ये जो है ग्लास की पैरापिट वाल लगी हुई है, इसमें जो है वही माइल्ड स्टील स्टील का सपोर्ट लगा हुआ है, यानी लोहे का सपोर्ट लगा हुआ है। यहाँ तक जो है शीशा लगा हुआ है, इतनी दूर जो है आपका ये ब्रिक वर्क आएगा। और यहाँ जो है ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर पर जो है कंप्लीट यहाँ पे शीशे की रेलिंग लगी हुई है। इस तरह से आप जो है बना सकते हैं। अब आइए एक एलिवेशन और देख लेते हैं। देखिए बिल्कुल एकदम सामने के एंगल से है एलिवेशन, कुछ इस तरह से आपका design आने वाला है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, आपको जो है हमारा प्लान और 3D पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर आप हमसे house plan बनवाना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन के होम पेज पर आपको जो है कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, वहाँ पर जा कर के आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं house plan और 3D बनवाने के लिए।